पढ़ना है पढ़ना है, डर लग रहा है, एग्जाम आ रहे हैं, टेंशन हो रही है, सिलेबस कंप्लीट करना है, लेकिन पढ़ना कैसे ये कोई नहीं बता रहा है, इसके बारे में बात ही नहीं हो रही है। घंटों बैठ जाना बुक के सामने, क्या ये पढ़ाई होती है? नहीं जी, बिल्कुल ये पढ़ाई नहीं होती। शुरू से लेके एंड तक अपने नोट्स को पढ़ना या अपनी बुक को पढ़ना, इससे पढ़ा नहीं जाता है। असली पढ़ाई वो होती है कि आपके माइंड में कितना आ गया है, कितने क्वेश्चन अब आप आंसर कर पा रहे हो, आप एग्जाम में कितना लिख के आने के काबिल हो, कितनी तैयारी हो चुकी है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगले 10 मिनट, जी हां, अगले 10 मिनट मैं यही बताने वाला हूं कि पढ़ना कैसे, कहां से पढ़ना है, कौन से नोट से पढ़ना है, कौन से क्वेश्चन को पहले देखना है, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या है हमारे साइंस के, मैथ्स के और English के, तो जी बताने वाला हूं। तो ये सारी बातें जो आपके अगले 2 महीने बहुत काम में आने वाली हैं दोस्तों। ये वीडियो नहीं है, ये आपको एक ऐसा मैं अमृत पिला के जा रहा हूं जो आपके एग्जाम में बड़ा काम आने वाला है, आपको दोबारा से शक्ति प्रदान करेगा, अंदर ही अंदर आपके कॉन्फिडेंस बनेगा। देख लेना, ये मेरा आपसे वादा है। कमेंट में मुझे लिख के बता दो क्या आप तैयार हो इन एग्जाम्स को फोड़ने के लिए, और वीडियो को लाइक कर देना शुरू करने से पहले। क्लास 10th, 11th, 12th सभी सुनो बड़े ध्यान से। जब भी पढ़ाई की बात आती है, रिवीजन की बात आती है, तो हम नोट्स से पढ़ाई करते हैं एग्जाम टाइम में खास तौर से। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, नोट्स से पढ़ना चाहिए, लेकिन किसके नोट्स से ये याद रखो भाई। नोट्स हो या तो आपके खुद के क्लास टीचर के नोट्स हो, जिसे आप कहते हो आपकी नोटबुक जो है उसमें से पढ़ना है, या फिर आपके जो, जो कोचिंग वाले सर और मैडम है ना, या तो उनके नोट्स हो। आपने किसी से ऑनलाइन पढ़ा है, वो आपके टीचर हैं, तो उन ऑनलाइन जो यूट्यूबर है, एजुकेटर है, उनके नोट्स होने चाहिए। ऐसा नहीं होने चाहिए कि मैं पढ़ाई तो कर रहा हूं लेकिन अपने फ्रेंड के किसी टीचर के नोट से पढ़ रहा हूं। ऐसा मत करना, इससे आपका बहुत बड़ा नुकसान होता है। नुकसान क्या होता है, अब सुनो साइंटिफिक बात। साइंटिफिक बात यह है कि जब आप अपने किसी टीचर से पढ़े होते हो, अपने किसी ट्यूटर से पढ़े होते हो, ट्यूशन के अंदर बैठे होते हो, मौजूद होते हो, मानता हूं कि आपने तब ध्यान नहीं दिया था, आपको कुछ याद भी नहीं आता, लेकिन आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो सारी बातें गई थी, आपको वो सब याद आ जाता है। जब आप उनके ही नोट्स दोबारा रेफर करते हो ना, तो आपको वो चीजें दिमाग में घूमने लगती है, अरे हाँ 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 सर ने ये वाला मजाक तो किया था, हाँ सब्जी पूरी के बारे में बात करी थी और इस कॉन्सेप्ट के बारे में कुछ बता तो रहे थे। और जब आप मन से पढ़ने बैठते हो तो वो कॉन्सेप्ट आपको दोबारा से रिवाइंड हो जाता है, आप रिवाइव हो जाते हो, आपको मजा आने लगता है, वो चीजें समझ में आने लगती हैं। लेकिन जब आप किसी तीसरे टीचर के नोट से पढ़ रहे होते हो या अपने किसी दोस्त के नोट से पढ़ रहे होते हो, आप ना वो कनेक्टिविटी नहीं कर पाते। वो कनेक्टिविटी जो इंपॉर्टेंट होती है टॉपिक्स को याद करने के लिए, रिमेंबर करने के लिए, वो चीजें आपसे मिस हो जाती हैं। इसलिए याद रखो, आपके पास जो है ना, जो आपका है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। आपके टीचर ने पढ़ा है वो नोट्स पकड़ने, आपके ट्यूटर ने पढ़ा है वो नोट्स पकड़ने, आपने खुद ऑनलाइन कोई क्लास की थी वो नोट्स पकड़ने, दैट्स इट। अब नोट्स से भी पढ़ना कैसे वो इंपॉर्टेंट है। सुनो, आपने नोट्स से पढ़ाई करी, आपने शुरुआत में एकदम से चैप्टर खोला और उसकी समरी पढ़ने लगे। फॉर एग्जाम्पल आप साइंस पढ़ रहे थे, आपने साइंस का चैप्टर उठाया और उसके नोट से पढ़ना शुरू कर दिया, स्टार्ट से लेके एंड तक आप पढ़ के बैठ गए और लास्ट में क्वेश्चन देखने जा रहे हो। नो, रेड फ्लैग है, बहुत बड़ा रेड फ्लैग है, ऐसा मत करना। अब सुनो करना क्या है, स्मार्टली सोचो ना। ये स्ट्रेटेजी मैं, जो मैं आपको बता रहा हूं ना, ये मैं ऐसे ही नहीं बता रहा, आप मुझे बताओ। आपको एग्जाम में क्वेश्चन करने, क्वेश्चन पेपर आपका आया, ये क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में आया, क्वेश्चन पेपर हाथ में आते ही आपको क्या दिखता है? क्वेश्चंस दिखते हैं, क्वेश्चन नंबर वन, और आपके सामने होता है क्वेश्चन, होता है ना, आपसे कहा जाता है इसका आंसर लिखो, है ना। आप क्या करते हो, आपने जब अपनी प्रिपरेशन करी थी, आपने सिर्फ नोट्स पढ़े थे, आपने उन टॉपिक्स को पढ़ा था, क्वेश्चन पे ध्यान लास्ट में दिया था। जबकि तरीका क्या होना चाहिए, आप सबसे पहले जो भी टॉपिक उठा रहे हो, एग्जाम में क्या क्वेश्चन आते हैं उसको पढ़ो। क्या कहा मैंने आपसे कि कोई भी चैप्टर उठाया, साइंस का उठाया, आपने English का चैप्टर उठाया, सोशल साइंस का उठाया, सबसे पहले उस चैप्टर के क्वेश्चन देखो, एनसीईआरटी के क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, सैंपल पेपर के क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन जितने भी अवेलेबल हो एक बार उन पे नजर मारो। हाँ, आपको नॉलेज नहीं होगी उस टॉपिक की तब तक, लेकिन यह नॉलेज जरूर होगी कि क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, इस चैप्टर में से कौन से टॉपिक से सवाल आता है, यह आपको पता है। अब जब आप पढ़ने बैठोगे ना नोट से, आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा, अरे ये तो एग्जाम में पूछा जाता है, आप उस पर ज्यादा ध्यान दोगे कि नहीं दोगे ना, उस पर ज्यादा ध्यान दोगे और उससे फायदा क्या होगा, फायदा क्या होगा, जब एग्जाम में ये क्वेश्चन आपके सामने रखा होगा आप आसानी से उसका आंसर कर पाओगे। पूरा चैप्टर रटने को किसने बोला है? आपके एग्जाम में जो आता है इस वक्त आपके लिए वो इंपॉर्टेंट है। समझ पाए? दोबारा से एक बार मैं अपनी बात को दोहराता हूं, खत्म करते हैं इसको, कि सबसे पहला काम क्या करना है, जो भी चैप्टर उठाओ पढ़ने के लिए उसके क्वेश्चन पहले देखो, उस चैप्टर के बारे में बिल्कुल मत पढ़ो, क्वेश्चन पे नजर मारो, पढ़ो एक बार कि क्या पूछा गया है, क्या है इस चैप्टर में, मेटल का चैप्टर है, नॉन मेटल का चैप्टर है, या English का कोई चैप्टर है, लेंचो के बारे में पूछा गया था। तो अब आपको क्वेश्चन पता है, और जब अब उसके आप नोट्स पढ़ो, उसकी जो भी आप क्लास बुक से, जो आपकी नोटबुक है उससे पढ़ रहे हो, तब आप दिमाग में वो चीजें रखते हुए चलोगे। इससे कम समय में ज्यादा क्वेश्चन आपके प्रिपेयर होंगे। समझ आई बात? मजा आया? इस बात पे ताली हो जाए। जब भी पढ़ने बैठो, जितना पढ़ो, जितने चैप्टर पढ़ो ना, याद रखो सेल्फ नोट्स बनाने। सेल्फ नोट्स कैसे बनाओगे? सर ये सेल्फ नोट्स क्या होते हैं, जल्दी से बता दो, ये सेल्फ नोट्स क्या होते हैं। सेल्फ नोट्स का मतलब मेरे दोस्तों कि जो भी आप पढ़ रहे हो ना, सिर्फ पॉइंट, क्या सिर्फ पॉइंट, पॉइंट वाइज उस चैप्टर को खत्म करना है आपको। एक अपनी पतली सी कोई कॉपी बना लो, पतला सा कोई रजिस्टर बना लो, उसके अंदर सिर्फ आपको वो पॉइंट पॉइंट लिखने उसके कि फॉर एग्जांपल मान लो मैं किसी चैप्टर के बारे में बात कर रहा हूं, मैं लेंचो आपका चैप्टर उठा लेता हूं, भाई कोई English का चैप्टर है, लेंचो की कहानी, तो कौन था? लेंचो था, क्या था? रेड ट्रैप सेलर। बस ऐसे ऐसे सीक्वेंस वाइज ना रिवाइंड करने के लिए जब भी आपको उन नोट्स को देखो ना तो आप पॉइंट से पॉइंट को कनेक्ट कर पाओ। अपने हाथ से लिखे नोट्स पूरे चैप्टर को समराइज करने में बहुत हेल्प करते हैं। याद रखना, जो आपने लिखा ना वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो आपके माइंड में रहेगा। टीचर का लिखवाया हुआ माइंड में इतना नहीं रहता है। तो नोट्स के साथ साथ अपने पॉइंट वाले नोट्स बनाओ। पॉइंट मतलब कि पूरा चैप्टर सिर्फ और सिर्फ एक पेज पे आ जाए, कुछ वर्ड्स में आ जाए, 50 वर्ड्स के अंदर पूरा चैप्टर समा गया कि इसके अंदर पूरा पूरा है क्या, उससे कनेक्ट करते हुए जाओ, कनेक्ट करते हुए जाओ, कनेक्ट करते हुए जाओगे चीजें आसान लगेंगी। कितने फॉर्मूले मैथ्स के इस चैप्टर में, अपने खुद के वो फॉर्मूले अपने हाथ से लिखो, बिना देखे, बिना देखे नोट्स बनाओ जब भी कोई चैप्टर पूरा कंप्लीट करो। ये करके देखो, देखो कितनी आसान लगेगी पढ़ाई भाई, मजे आ जाएँगे। करोगे ना, करोगे ना, पूरा वादा है करोगे। एक और बात सुनो, जो वर्ड मैं अब यहां लिखने वाला हूं ये आपके एग्जाम में आपको नंबर दिलवाएगा, वो वर्ड है की कीवर्ड्स। ये क्या होते हैं, ये क्या होते हैं, ये किस बला का नाम है? ये एक ऐसी चीज है ना जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल साबित होगी। जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, English हो, साइंस हो, सोशल साइंस हो, हिस्ट्री हो, किसी भी सब्जेक्ट को अगर आप पढ़ रहे हो, उस चैप्टर के कीवर्ड्स अलग से लिख लो, हाईलाइट कर लो, उनको आपको याद करना ही करना है। क्यों करना है वो सुनो। अगर आपने किसी भी चैप्टर के कीवर्ड्स, कीवर्ड्स का मतलब क्या, कुछ ऐसे वर्ड जो मुश्किल होते हैं, जो टेक्निकल होते हैं, उसी चैप्टर से, उसी लेसन से रिलेटेड होते हैं, वो होते हैं हमारे कीवर्ड्स, है ना। तो वो कीवर्ड्स आपको याद रहेंगे, उससे फायदा क्या होगा? आप एग्जाम में लिख के आए अपना आंसर, और उस आंसर में आपने किसी तरह जबरदस्ती वो कीवर्ड्स घुसा दिया, वो लिख दिया आपने, लिख के आ गए। अब पता है क्या होगा, एग्जामिनर को आपका ना नाम पता, ना आपका एड्रेस पता, ना ये पता कि किस पापा के बेटे हैं, इनके पिताजी का नाम क्या है, क्या हमारे पिताजी एमएलए हैं, कौन है, मुखिया है, कुछ नहीं पता होता है ना। लेकिन ये जरूर पता है कि इस बच्चे ने कीवर्ड्स लिखा है यहां पे, यानी इंप्रेशन अच्छा किया, पढ़ाई कर रखी है, नंबर मिल जाएगा, नंबर मिल जाएगा। सारा खेल कीवर्ड्स का है। आपको English नहीं आती ये बात मुझे पता है, आपको English नहीं आती ये बात आपको पता है, लेकिन एग्जामिनर को थोड़ी पता है कि आपको English नहीं आती। वो तो वो कीवर्ड देखेंगे कि हाँ बच्चे ने लिखा है, English का मुश्किल वर्ड है, यहां पे लिखा हुआ है, आंसर में इसने डाला है, भाई नंबर दे दो, इसके नंबर बनते हैं। यही काम आपको साइंस में भी करना है, मैथ्स में भी करना है, हिस्ट्री में भी करना है, बिजनेस में भी करना है। हर चैप्टर में, हर सब्जेक्ट में ये ट्रिक आजमाना कि सब चैप्टर के ना जो भी कीवर्ड्स होते हैं उन्हें ढूंढो। कीवर्ड्स कौन से होने चाहिए? जो मुश्किल है, जो टेक्निकल है, उसी चैप्टर से रिलेटेड है और कहीं इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं, वो होते हैं हमारे कीवर्ड्स। उनको अलग लिखना है, उन्हें हाईलाइट करना है और याद कर लेना है और आंसर में जरूर अपने डालना है। सर याद करके भूल जाता हूं, जितना भी पढ़ता हूं ना बाद में सोचता हूं याद ही नहीं आता, भूल जाता हूं। ये बहुत सारे बच्चों का प्रॉब्लम है और इसके लिए ना आपको अपना दिमाग कोई अलग से ट्रेन करने की जरूरत नहीं है, ऐसी कोई जादुई शक्ति नहीं है जो आपको मिल जाएगी और आपको याद रहने लग जाएगा। ये बहुत बहुत मुश्किल काम है याद रखना। लेकिन याद रखा कैसे जाता है? याद ऐसे रखा जाता है कि जो भी याद करो ना उसे लिख लो। क्या करो? उसे लिख कर देख लो, उसे एक बार अपने हाथ से पेन से निकाल दो।
देख लेना फर्क, अरे फर्क देख लेना, खुद ही फर्क महसूस हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। आपको ये बातें कोई बताता नहीं है, इसलिए आप यहाँ फंसे रह जाते हो। आज मैंने बता दी ना, अब टेंशन दूर होगी। कोई भी लॉन्ग आंसर याद किया, कोई मैथ्स का फॉर्मूला याद किया, साइंस का फॉर्मूला याद किया, बिजनेस स्टडीज का कोई कॉन्सेप्ट याद किया, अकाउंट्स का कोई रूल, कोई क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किया, उसे सॉल्व करके देख लो। अपने हाथ से निकाल के एक बार जब हम कुछ कर लेते हैं ना, जब अपने हाथ से सॉल्व कर लेते हैं चीजों को, अपने हाथ से आंसर लिख लेते हैं ना, वो नहीं भूला जाता, वो याद हो जाता है, वो यहां लिखा जाता है दिल पे, दिल पे लिख लेता है वो आंसर, और फिर एग्जाम में वो हलवा लगता है। मानते हो कि नहीं? तो बस क्या कर रहे हो, आलस कर रहे हो। आलस छोड़ो, रफ कॉपी बनाओ, लिखो, गंदी राइटिंग में लिखो, जितनी गंदी राइटिंग लिख सकते हो ना, ऐसे घसीटे मार के लिखो चाहे, लेकिन लिखो लिखो, स्पेलिंग मिस्टेक भी खत्म हो जाएगी, आपका कॉन्फिडेंस देखना बढ़ेगा, फिर नहीं भूल पाओगे। वरना करते रहो तंत्र मंत्र, अपना दिमाग तेज करने की ट्रिकें लगाते रहो। अगर हो जाए तो मुझे ही बता देना, मैं भी अपना शार्प कर लूंगा। भाई स्मार्टली काम करना है। पहले वो टॉपिक्स पकड़ लो जो सबसे ज्यादा वेटेज के होते हैं, जल्दी खत्म हो जाते हैं, इंटरेस्टिंग होते हैं। उससे क्या होगा, पासिंग मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे और फिर आगे एक्स्ट्रा मार्क्स जितने भी हम ला सकते हैं, 80% 90% जो भी हमारी तैयारी चल रही है ना, फिर हम उसकी तरफ बढ़ेंगे। इसलिए बता देता हूं, साइंस का भी बता रहा हूं आज मैं। हाँ जी, अरे मैंने भी तो टेंथ और ट्वेल्थ की है, ऐसी बात थोड़ी है भाई, पास हुए cbsE से ही, हम लोग भी अच्छे नंबरों से ही पास हुए थे। साइंस में मेटल्स एंड नॉन मेटल्स उठा लेना, बहुत अच्छा टॉपिक है, चैप्टर है, 10 मार्क्स का आता है, इसमें से कुछ नहीं समझ में आ रहा, सबसे पहले मेटल्स एंड नॉन मेटल्स उठा ली साइंस में, बात ही खत्म है। और इसको पढ़ना शुरू करा, पहले इसके नोट्स देखे, नोट्स से पहले क्या करोगे, हाँ क्वेश्चन देखना, एग्जाम में क्या क्वेश्चन आता है। कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के जो कोई, कोई आपको एक बुक मिल जाए ना जिसमें क्वेश्चन बैंक हो, पिछले 5 साल के क्वेश्चन पेपर्स हो, वो परचेस कर लेना, किसी का भी, पुराना हो तो पुराना ले लेना, 1-2 साल पुराना भी हो तो चल जाएगा, ये ले लेना। इससे ना आइडिया लगेगा कि एग्जाम में पूछते कहां से, क्या क्वेश्चन आता है, ये वाला आता है, ये वाला पढ़ लूंगा, बस बात खत्म है। साइंटिस्ट थोड़ी बनना है मुझे। आ जाओ भाई, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स उठा लिया, नॉन मेटल, इसके अलावा लाइफ प्रोसेसेस है 9 नंबर का, ये पकड़ लेना, light reflection, electricity, heredity and evolution, ये वो टॉपिक्स है, वो चैप्टर्स है जो पहले बिल्कुल एकदम अप फ्रंट आप कर लो, इनको पहले प्रिपेयर कर लो, माइंड को रिलैक्स कर लो, भाई पास तो मैं हुआ हुआ, तेरा भाई पास है, ये वाली फीलिंग आ जाएगी ना, फिर देखना टेंशन नहीं लगेगी। आ जाओ मैथ्स में, class 10 का मैथ्स है यार, ट्रायंगल पकड़ लेना, 9 नंबर का क्वेश्चन आता है, बड़ा प्यारा है। स्टेटिस्टिक्स, ओ हो हो, सबसे ज्यादा मनोरंजन तो मेरे को स्टेटिस्टिक्स लगती है, इकोनॉमिक्स जैसा ही होता है ये भाई। स्टेटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी मजेदार टॉपिक है, इसको पकड़ना, 11 नंबर का इसमें से आ जाएगा। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ये चार टॉपिक, सिर्फ चार टॉपिक, हाँ, और पास हो लिए, लो जी और क्या चाहिए, ठीक है। तो ये पहले उठा लेना। आया सर English बता दो, English तो बता नहीं रहे, अरे English कैसे नहीं बताएंगे, English तो सर सबसे पहले बताएंगे हम, English को तो पूरा खोल खोल के बताएंगे। कुछ ऐसे चैप्टर्स पोएम्स बता रहा हूं English के लिटरेचर की जो आपको इंटरेस्ट बना देंगी। वैसे तो ऑलरेडी मैंने वीडियो सारे आपको बनाए रहा हूं, बना के दे भी रहा हूं, लाइव भी आ जाऊंगा, फिर भी सुन लो, class 10th 11th 12th तीनों सुनो। class 10th फर्स्ट फ्लाइट के कौन से चैप्टर सबसे पहले उठाना, नेल्सन मंडेला साहब उठा लेना, सर बड़ा बोरिंग लगता है, क्या बात कर, अरे मैंने पढ़ा रखा है, जरा जाके देखना, फिर बोरिंग नहीं लगेगा। Nelson Mandela, the diary of Anne Frank, बहुत प्यारी कहानी, मैंने वीडियो बना रखी है, वो देख लेना। ये सारे चैप्टर्स को मैंने बहुत इंटरेस्टिंग वे में आपको बता रखा है, वहां देख लेना। पहले से कहीं पढ़ रखा है, नोट्स हैं तो भाई बात ही अलग है।
ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया और द प्रपोजल, ये चैप्टर पहले उठा लेना, आपका ना इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा, ठीक है। हॉर्नबिल क्लास 11th वालों the portrait of a lady, आ, दादी माँ की कहानी, बहुत प्यारा चैप्टर है, मैंने पढ़ा रखा है, देख लेना, बाकी भी पढ़ा दूंगा। डिस्कवरिंग ऑफ टूफ्ट, ओ भाई राजा जी बने थे हम उसके अंदर, डिस्कवरिंग ऑफ टूफ्ट अभी बनाया था चैप्टर, आपने चैनल पे जाके देख सकते हो, अलग ही लेवल है भाई, अलग ही लेवल पे आपको पढ़ा रखा है, बहुत पसंद आया आप लोगों को। सिल्क रोड है कि ये देख लेना। फ्लेमिंगो ट्वेल्थ वालों आप भी आ जाओ, last lesson, last lesson of your class twelfth यार, उसके बाद स्कूल खत्म है। लास्ट लेसन चैप्टर है deep water, indigo the rat trap और डीप वाटर, ये सारे चैप्टर्स मैं आपके कवर कराऊंगा। class 10th 11th 12th आपके सारे चैप्टर, पूरा लिटरेचर विद पोएम्स मैं आपके कवर कराऊंगा। बेफिक्र रहो, रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी मिलेंगे, लाइव भी क्लास कराऊंगा, साथ नहीं छोड़ेंगे, साथ नहीं छोड़ेंगे भाई, चाहे कुछ भी हो जाए। पोएम्स में आ जाओ, टेंथ वाला Amanda the bold poem, the tale of custard the dragon, पहले ही नहीं उठाना, बहुत प्यारी पोएम्स हैं। इलेवेंथ वालों childhood father and son, the laburnum, the laburnum top, ये आपको देखनी है। और ट्वेल्थ वालों my motherhood, my mother at 66, ये a thing of beauty, aunt Jennifer's tigers, सारी मैंने करा रखी है, पोएम्स भी चैनल पे मिल जाएंगे, ऑलरेडी प्लेलिस्ट में है, ठीक है, तो वहां से आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो। दूसरी बुक आ गई फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, सबसे पहला चैप्टर तो इसका ये देख लेना, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट वाला। एक है अ ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी, अरे बहुत प्यारा चैप्टर है ये भी। The necklace, भोली भाई class 10 के चैप्टर अपरंपार है, लेकिन ये पहले पढ़ लेना, इंटरेस्टिंग चैप्टर्स है। इलेवेंथ वालों पहले क्या देखोगे English में, दी एड्रेस देखना, the tale of melon city देख लेना। ट्वेल्थ वालों विस्टास में कौन सा पहले देखोगे, the tiger king on the face of it, memories of childhood. अभी के लिए इतना ही है, ये सारे चैप्टर्स मैं आपको हमारे चैनल Dear Sir पे कवर करा रहा हूं, सब्सक्राइब करके रख लो। और लाइव आऊंगा इलेवेंथ टेंथ ट्वेल्थ तीनों की अलग अलग क्लासेस प्रिपरेशन के लिए करवाऊंगा। रिवीजन पोएम की अलग होगी, एक बुक की अलग होगी, दूसरी बुक की अलग होगी, ग्रामर की अलग होगी, सारी वीडियोस मिलेंगी। बस अपना प्यार बना के रखो, सपोर्ट करो, सब हमारे साथ दो, हमारे परिवार का हिस्सा बन के रहो। मैं आपको प्यार देता हूं, मुझे प्यार दो, और क्या ही चाहिए जिंदगी में। उम्मीद करता हूं ये 10 मिनट आपकी लाइफ के सबसे अच्छे 10 मिनट होंगे अगले 2 महीने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ।